हेलो एवरीवन, तो rpf constable और SI का नोटिफिकेशन आउट हो गया और bumper vacancy आई है दोनों में। टोटल जो है 4660 वैकेंसी आई है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में आपको सब चीज़ बताने वाला हूँ, कितना एज लिमिट है, क्वालिफिकेशन क्या है, कितनी वैकेंसी है, इसके बारे में, एग्जाम के बारे में बताने वाला हूँ, पोस्ट कब अप्लाई कर सकते हो, vacancy, salary, posting, apply date, last date, exam date, exam pattern, सारी चीज़ें, और साथ में बुक्स भी बताऊंगा कि कौन सा बुक्स आप इसको रेफर कर सकते हो। तो वैकेंसी आ चुकी है और जो टोटल वैकेंसी आई है ना, वो वैकेंसी है चार सौ बावन आपका वैकेंसी आई है इसमें सब इंस्पेक्टर का, और बयालीस सौ आठ वैकेंसी आपका कांस्टेबल पोस्ट के लिए आया है, ठीक है। इसका नोटिफिकेशन मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये नोटिफिकेशन आया हुआ है rpf का, ठीक है। कुछ बुक्स भी बताने वाला हूँ मैं आपको जो इंपॉर्टेंट है। ये नोटिफिकेशन आपका आया हुआ है, आप देख सकते हो rpf का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टोटल वैकेंसी जो है छियालीस सौ साठ के आसपास वैकेंसी है, ठीक है। तो डिटेल में बताता हूँ आपको कि आप इसके लिए एलिजिबल हो कि नहीं हो, ये चीज़ें। इसमें कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड वगैरह भी चाहिए, तो ये सब चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसका, एज लिमिट का। तो एज लिमिट क्या है? एज लिमिट जो आपका है एक सात दो हज़ार चौबीस से काउंट होगा, इस दिन से काउंट होगा, ठीक है। अगर इस तारीख तक आप 18 साल के हो गए होंगे तो आप एलिजिबल है कांस्टेबल के लिए, और 25 साल से कम होना चाहिए, ये यूआर कैटेगरी के लिए, ठीक है। और ओबीसी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है, आपको पता ही है। सब इंस्पेक्टर के लिए आप 20 साल के होने चाहिए एक सात दो हज़ार चौबीस को, और मैक्सिमम एज 25 साल होना चाहिए। और ओबीसी के लिए आपको तीन साल का रिलैक्सेशन और एस टी एस सी के लिए भी रिलैक्सेशन होता है, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी देखा जाए तो यहाँ पे 500 है यूआर ओबीसी डब्ल्यू एस का, लेकिन जब आप अगर आप अपीयर होंगे एग्जाम में ना तो आपको 400 फी रिफंड कर दिया जाएगा, ठीक है। 500 है फी, लेकिन अगर आप एग्जाम में अपीयर होते हैं तो 400 फी आपको रिफंड रिफंड कर दिया जाएगा। तो मान लो इफेक्टिव आपका जो फी है सौ रुपया है। और एस सी एस टी के लिए और पी डब्ल्यू डी और, और महिला कैंडिडेट्स के लिए जो वुमेन्स के लिए 250 फी है, लेकिन आपको ये रिफंड कर दिया जाएगा अगर आप अपीयर होते हैं एग्जाम में, तो ये अच्छी बात है, ठीक है, कि आपको 250 लग रहा है लेकिन आपको नहीं मिलेगा। और ऑनलाइन मोड में आपका जो पेमेंट है ऑनलाइन मोड में करना है आपको, ओके। अब हम चलते हैं फिजिकल मेजरमेंट कितना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फिजिकल मेजरमेंट कितना चाहिए तो यूआर और ओबीसी का जो मेजरमेंट है, आपका जो हाइट होना चाहिए मेल का एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, तो आप अपना मेजर कर लेना। और फीमेल के लिए वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर है। और वही चेस्ट आपको जो चाहिए अनएक्सपेंडेड, अनएक्सपेंडेड मतलब बिना फुलाए 80 सेंटीमीटर का चेस्ट होना चाहिए और फुला करके पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। तो ये आप चेक कर लो पहले से कि आपका इतना हाइट है कि नहीं, क्योंकि प्रिपरेशन करने से कोई फायदा नहीं जब आप यहाँ पे ही छट जाओगे। एस सी एस टी के लिए 160 सेंटीमीटर मेल के लिए चाहिए और एक सौ बावन सेंटीमीटर फीमेल के लिए। और जो चेस्ट चाहिए छिहत्तर पॉइंट टू सेंटीमीटर चाहिए और फुला करके इक्यासी पॉइंट टू सेंटीमीटर का चाहिए, ठीक है।
और बाकी जो गोरखास, मराठास, डोगराज, ये सबको एक सेंटीमीटर चाहिए, हाइट चाहिए और 155 सेंटीमीटर फीमेल के लिए चाहिए। 80 सेंटीमीटर चेस्ट ये मेल के लिए है, फीमेल्स के लिए तो कोई चेस्ट का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। 80 सेंटीमीटर बिना फुलाए और 85 सेंटीमीटर फुला करके। फिजिकल मेजरमेंट हो गया। अब जो टेस्ट होता है फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, ठीक है, एक तो मेजरमेंट हो गया, अब दौड़ वौड़ होता है वो वो सब चीज़ें देख लो आप क्या होता है। एसआई के लिए क्या होता है, आपको 1600 मीटर का जो दौड़ है छः मिनट, साढ़े छः मिनट में कंप्लीट करना होगा, ठीक है। 800 मीटर का रेस नहीं होता इसमें। लॉन्ग जंप है 12 फीट आपको लॉन्ग जंप करना और हाई जंप जो है तीन फीट नौ इंच करना है high jump. SI female candidates के लिए जो है कोई दौड़ 1600 मीटर का नहीं, 800 मीटर का जो है आपको 800 मीटर का जो है चार मिनट में करना है। 800 मीटर का जो दौड़ है आपको चार मिनट में कंप्लीट करना है। लॉन्ग जंप 9 फीट और हाई जंप तीन फीट करना है। कांस्टेबल के लिए देखिए क्या है, कांस्टेबल के लिए जो है आपको 1600 मीटर का दौड़ ना, ये तो साढ़े छः सौ मिनट, साढ़े छः मिनट का था, लेकिन इसमें पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में कंप्लीट करना है, जो कि डिफिकल्ट होता है 1600 मीटर। तो आप अगर प्रैक्टिस नहीं किए तो अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। लॉन्ग जंप जो है चौदह, साढ़े चौदह फीट होना चाहिए और हाई जंप जो है चार फीट का होना चाहिए। कांस्टेबल फीमेल के लिए 800 मीटर का रेस जो है आपको कंप्लीट करना पड़ेगा तीन मिनट चालीस सेकंड में और नौ फीट का लॉन्ग जंप करना पड़ेगा और तीन फीट हाई जंप करना पड़ेगा। तो ये आप ध्यान रखना, ठीक है। अब एग्जाम कैसे होगा, कौन सा बेस पे एग्जाम होगा, तो दोनों का एग्जाम जो है ऐसे होगा। इसमें क्या क्या सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, तो जनरल अवेयरनेस यानी जीके, जीके जो होगा कितना 50 क्वेश्चन होगा, 50 मार्क्स का होगा। अर्थमेटिक पूछा जाएगा आपका, मैथ्स पूछा जाएगा 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स का, और रीजनिंग पूछा जाएगा आपसे, इंग्लिश इसमें सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स का, टोटल 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स का, 90 मिनट आपको टाइम मिलेगा, ठीक है, 90 मिनट, डेढ़ घंटे टाइम। इसका जो सिलेबस है आप देख सकते हो, general intelligence, general intelligence reasoning का ये सब जजमेंट वगैरह, वही सब जो नॉर्मल जो होता है ना, जो सिलेबस होता है रीजनिंग का, वही सब बाकी एग्जाम में। अर्थमेटिक में वही है, सारे नंबर सिस्टम है, होल नंबर है, डेसिमल फ्रैक्शन हो गया, मेंसुरेशन का भी कुछ कुछ है, टाइम डिस्टेंस है, रेशियो प्रोपोर्शन है, ये सब चीज़ें, प्रॉफिट लॉस है, तो ये सब सारे सब्जेक्ट चीज़ें पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। और जो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो उसका। और जनरल अवेयरनेस का जो है जीके में आपका जनरल नॉलेज जो होता है, साइंस का होता है, ज्योग्राफी का होता है, पॉलिटी का क्वेश्चन होता है, जो नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं वही सब क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस में रहेगा। अब हम चलते हैं कि पे इसका कितना है, सैलरी आपको कितनी मिलेगी बताओ। तो कांस्टेबल के लिए जो है इनिशियल पे इक्कीस हज़ार सात सौ है बेसिक जो बोलते हैं, और सब इंस्पेक्टर के लिए इनिशियल पे जो है पैंतीस हज़ार चार सौ, ये बेसिक पे है आपका बेसिक। इसके साथ अलाउंस अगर आपको मिलेगा तो जो आपका पूरा सैलरी हो जाएगा इन हैंड लगभग तैंतीस से लेकर के पैंतीस सैंतीस हज़ार तक आपको इन हैंड सैलरी मिलेगी, ठीक है। डिपेंड करता है कि आपको कौन सी सिटी में मिलता है। सब इंस्पेक्टर का जो इन हैंड सैलरी आपको मिलेगा पचपन से लेकर के साठ हज़ार तक का आपका सैलरी रहेगा सब इंस्पेक्टर के लिए, ठीक है। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है पहली। और ये नोटिफिकेशन है यहाँ पे दिया हुआ है, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कि देखो 400 जो है ना सैलरी रिफंडेड, 400 500 दे रहे हो फी, 400 रिफंड हो जाएगा, और इसमें 250 will be refunded, ठीक है।
अब हम कुछ बुक्स देख लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है आपको इसके लिए पढ़ने के लिए। तो ये है देखो कांस्टेबल के लिए किरण पब्लिकेशन की आप बुक है, ये आप ले सकते हो। अच्छा, फॉर्म डेट अप्लाई करने का तो मैंने बताया ही नहीं कि कब से अप्लाई कर सकते हो। जो डेट अप्लाई करने का है फॉर्म, वो आप चौथे महीने से अप्लाई कर सकते हो। पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस से ओपनिंग डेट होगा, ऑनलाइन अप्लाई करना है, ठीक है, पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस से, और क्लोजिंग डेट है एक महीने तक लगभग आपका फॉर्म भराया जाएगा। तो अप्रैल में महीने में, अप्रैल से मई तक होगा, तो अभी टाइम आपके पास है, लेकिन तैयारी अभी से आपको शुरू कर देनी है, ठीक है। और एक चीज़ और है कि आपको जो वेबसाइट है, ये सब वेबसाइट आप देख लो अच्छे से, यही सब वेबसाइट से आपको जो जोन है आरआरबी का जो जोन है, कलकत्ता, अहमदाबाद, भुवनेश्वर, यही सब जोन का वेबसाइट जहाँ पे है उसी वेबसाइट से आपको करना है, क्योंकि बहुत सारा धोखेबाजी भी होता है फॉर्म भरने में, आपसे पैसा ले लिया जाएगा। तो आप जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहीं से आप अप्लाई करोगे, ठीक है। और कुछ बुक्स है जैसे कि किरण पब्लिकेशन की ये बुक्स है, आप ले सकते हो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर के बेस पे ही सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये देखो rpf जो कांस्टेबल का है, प्रीवियस ईयर जो 2019 में पूछा हुआ था क्वेश्चन rpf का, रेलवे पुलिस फोर्स का, उसका सारा शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर ये है। और कांस्टेबल का प्रैक्टिस बुक भी है, आप ये ले सकते हो। और SI के लिए जो बुक है, इसमें जो प्रीवियस ईयर का पेपर है आप ये देख सकते हो, पुरुष महिला दोनों का सारे शिफ्ट का पेपर है प्रीवियस ईयर का, आप ये। और जो सब इंस्पेक्टर का प्रैक्टिस बुक वो आप ले सकते हो, जिसमें 22 सेट आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों बुक आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ओके। तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट हुआ होगा, ठीक है। और इसी तरह से मैं जितना भी वैकेंसी आएगी सबका मैं आपको नोटिफिकेशन देता रहूँगा और एक मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसमें डालता रहूँगा। तो अगर आप रेगुलर आपको नोटिफिकेशन चाहिए कौन कौन सी वैकेंसी आ रही है, कैसे उसकी तैयारी करनी है, और आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो कि क्या आपको इसकी स्ट्रेटजी चाहिए क्या, ठीक है। स्ट्रेटजी वीडियो एक चाहिए कि कैसे हम इसकी तैयारी करें ताकि हमारा एक बार में Selection हो, तो वो भी बना दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, ठीक है। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, ताकि आपको जितने भी नोटिफिकेशन है इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के आपको मिलता रहे। Thank you so much for watching this video. जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ और नए मोटिवेशन के साथ। चलो बाय बाय।